Good morning students. In last video we studied about standard units of measurement कि हम स्टैंडर्ड यूनिट यानी पूरे वर्ल्ड में हमारी कौन सी यूनिट है जो हम हर जगह यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमारी लेंथ के लिए मीटर है, सेंटीमीटर है, ठीक है, और हमारी मास के लिए क्या है, ग्राम, किलोग्राम, और टाइम के लिए क्या है, सेकंड। तो इन यूनिट्स की हमने स्टैंडर्ड यूनिट्स हमने रीड की थी मेजरमेंट के लिए कि किसी भी चीज़ को अगर हमें मेज़र करना है तो स्टैंडर्ड यूनिट क्या होगी उसके लिए, ठीक है। तो next topic is measurement of length कि हम लेंथ अगर हमें किसी चीज़ की मेज़र करनी है तो हम कैसे मेज़र करेंगे, कैसे वो मेज़र की जाती है, ठीक है। अब लेंथ होती क्या है, लेंथ क्या होती है, length is the distance of something from one end to another end कि किसी भी चीज़ की लेंथ क्या होती है, डिस्टेंस होती है समथिंग, ठीक है। सपोज हमें we are going from Panipat to Karnal, okay, तो फर्स्ट हम हमें क्या पता होना चाहिए वहाँ की, फर्स्टली हमारे लिए क्या क्या कंपलसरी है, to know the distance between these two places, okay. Then we prefer we can go go into a bus और इन ए कार और ऑन ए साइकिल, बाईसाइकिल, ठीक है। वो सब हमारी मतलब मोटर बाइक हम किस पे जा जा सकते हैं, फिर वह उसके लिए हमें क्या प्रेफर कर, सबसे पहले क्या नोन क्या नोन होना चाहिए हमारे लिए, डिस्टेंस बिटवीन टू प्लेसेस। तो सेम ऐसे ही उसी को क्या बोलते हैं हम, लेंथ। तो सेम ऐसे ही देखो, length is the distance of something from one end to another end, कि एक एंड से लेके दूसरे एंड तक भी क्या होती है, हमारी लेंथ होती है, ठीक है। सपोज हमारे डेस्क है, ठीक है, बेंच है, तो हमें क्या है कि वन एंड से लेकर सेकंड एंड तक की डिस्टेंस कितनी है, सपोज कितनी है वो थर्टी सेंटीमीटर, फोर्टी सेंटीमीटर है, ठीक है। जब हमें वो लेंथ पता होगी तभी तो हम उसके ऊपर एक सुटेबल चीज़ रख सकते हैं, ठीक है। हमें पता चल जाएगा कि हाँ ये ये चीज़ हमारी इसमें फिक्स हो सकती हैं। ऐसे सेम हमें रूम के साइज़, रूम का साइज़ पता होना चाहिए, ठीक है। अगर रूम का साइज़ हमारा बिल्कुल स्मॉल है तो हम हमें कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर हम कितना मटेरियल डाल सकते हैं, ठीक है। तो वो सब किस पे डिपेंड करता है, लेंथ पे ही डिपेंड करता है। It can be measured using a measuring scale, कि हम इसको मेजर कर सकते हैं किसकी हेल्प से, मेजरिंग स्केल की हेल्प से। देखो ये आपका मेजरिंग स्केल देखा है ना, ये आप डेली यूज़ करते हो, आपकी ज्योमेट्री बॉक्स में होता है। और है मेजरिंग टेप, और किसका यूज़ कर सकते हैं, मेजरिंग टेप का टेप देखा है ना, वो जिसमें फिट में होते हैं मीटर में, सेंटीमीटर में, ठीक है। Vernier calipers and screw gauge are used to make accurate measurements, कि वर्नियर हमारा कैलिपर्स और हमारा स्क्रू गेज क्या किसके लिए बनाया गया है, एक परफेक्ट मेजरमेंट के लिए बनाया गया है। ये आपके उसमें मिलते हैं लेबोरेटरी के अंदर, आपको दिखाएंगे।
ठीक है। तो नेक्स्ट देखो करेक्ट मेजरमेंट ऑफ लेंथ, कि हम लेंथ की अगर हमें करेक्ट मेजरमेंट करनी है तो कैसे करें। ये नहीं है कि हमने बस भागते भागते उसको देख लिया कि हाँ भाई इतने, उसके लिए भी कुछ हमारी वो होती हैं कंडीशंस होती है कि हम करेक्ट मेजरमेंट कैसे कर सकते हैं लेंथ की। अगर हम बिना करेक्शन के अगर हम मेज़र करें तो the length we measure should be incorrect, can be incorrect, okay, may be incorrect, कि वो हमारी इनकोरेक्ट हो सकती है। तो देखो इसके लिए कि करेक्ट मेजरमेंट हम कैसे करेंगे लेंथ का। The correct method, the correct method of measuring length और distance is using the standard tools with correct marking. कि जब हम करेक्ट मेथड यूज़ करते हैं मेजरिंग लेंथ के लिए या फिर डिस्टेंस को मेजर करने के लिए, तो उसके लिए हमारे क्या होने चाहिए, करेक्ट क्या होने चाहिए, करेक्ट टूल्स होने चाहिए हमारे पास, स्टैंडर्ड टूल्स होने चाहिए। ये नहीं है कि हमने हैंड स्पैन की हेल्प से मेज़र कर लिया, फुट स्पैन की हेल्प से मेज़र कर लिया या फिर क्यूबिट की हेल्प से हमें, हमने मेज़र कर लिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके लिए हमारे पास क्या होने चाहिए, स्टैंडर्ड टूल। स्टैंडर्ड मतलब जो हमारे पूरी हर जगह यूज़ किए जाते हैं। सपोज हमने बोला वन मीटर क्लोथ चाहिए, ठीक है, तो जिस चीज़ से हमने उस वन मीटर क्लोथ को हमने मेज़र किया वो हर जगह वन मीटर ही रहना चाहिए। मतलब हर जगह हर किसी भी हम अगर उसको स्टैंडर्ड टूल से मेज़र करें तो वो हर जगह सेम मिले, ठीक है। ये नहीं है कि उसकी लेंथ वैरी करे, चेंज होती रहे कि हमने इससे मेज़र किया तो डिफरेंट आ रही है, इससे मेज़र किया डिफरेंट आ रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो स्टैंडर्ड टूल यानी पूरे वर्ल्ड में जो हम यूज़ कर सकते हैं उसको, ऐसा होना चाहिए स्टैंडर्ड टूल। अब स्टैंडर्ड टूल में देखो जैसे कोई मेजरिंग टेप, ठीक है, स्केल, रूलर, ठीक है, जो हम यूज़ कर सकते हैं। और उसके ऊपर क्या होनी चाहिए, मार्किंग्स होनी चाहिए मेजरमेंट के लिए। ये नहीं है कि उसकी मार्किंग है वो गायब हो चुकी है, वहाँ से वैनिश हो चुकी है, तो we can not correctly measure. The scale in the geometry box can be use to measure the length of a pencil और बुक। कि बुक की मेजरमेंट के लिए या फिर पेंसिल की मेजरमेंट के लिए हम कौन सा स्केल यूज़ कर सकते हैं जो आपके ज्योमेट्री बॉक्स के अंदर आता है, ठीक है। While measuring the length using a scale, we should take care of the following points. कि जब हम मेज़र कर रहे हैं स्केल की हेल्प से किसी भी लेंथ को, तो हमें क्या-क्या कंडीशंस, क्या-क्या फॉलोइंग पॉइंट्स को माइंड में रखना चाहिए। तो देखो फर्स्ट पॉइंट देखो, ensure the scale is kept straight. कि आपको क्या श्योर करना है कि जो हमारा स्केल है वो क्या कैसे रखा हो, बिल्कुल केप्ट स्ट्रेट। कि कैसे रखा हो, straight and aligned along the length of the object. और ऑब्जेक्ट के लेंथ के अकॉर्डिंग ही वो रखा होना चाहिए। सपोज अगर हम ऐसे रख रहे हैं तो जो हमारी बुक की लेंथ है वो भी कैसे होनी चाहिए, इसी डायरेक्शन में होनी चाहिए। नहीं डायरेक्शन हमारी ये है और हम मेजर कर रहे हैं इस डायरेक्शन में, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए।
सेकंड पॉइंट देखो, place the scale on the object in such a way that zero of the scale is at the starting point from where the length is to be measured. कि हमें जो स्केल है, हमारा स्केल इस टाइप से रखना चाहिए कि जहाँ से हम स्टार्ट करें मेज़र करना तो ज़ीरो पॉइंट हमारा कहाँ है, जहाँ से हम स्टार्ट करें बिल्कुल एंड पॉइंट पे हमारा क्या होना चाहिए, यहाँ पे क्या होना चाहिए हमारा ज़ीरो, ठीक है। जहाँ से हम एक एंड पे हमारा हमेशा बुक के, सपोज हम बुक की लेंथ को मेज़र कर रहे हैं तो वन एंड पे हमारा क्या होना चाहिए, यहाँ पे ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। अगर हमारा दूसरे एंड पे है तो हम क्या कर सकते हैं, मतलब एक एंड पे अगर हमारा ज़ीरो होगा तो दूसरे एंड से हम क्या कर सकते हैं, लेंथ को इजीली मेज़र कर सकते हैं, ओके। जहाँ से हमने मेज़र करना स्टार्ट कर, कर की है लेंथ, वहीं पे हमारा क्या होना चाहिए, एक फिक्स्ड पॉइंट होना चाहिए, क्या, ज़ीरो, ओके। क्या होना चाहिए हमारा, ज़ीरो वहाँ पे होना चाहिए। थर्ड पॉइंट देखो, ensure that the ends of the scales are not broken. जो एंड्स होते हैं कई बार क्या होता है, ब्रोकन होते हैं हमारे स्केल के एंड्स, और हम उसी से क्या करते रहते हैं, मेजर करते रहते हैं, but that is not perfect measurement. कई बार हमें मैथमेटिक्स में क्या करने होते हैं, एंगल्स वगैरह ड्रॉ करने होते हैं, बट हम क्या करते हैं उसके लिए स्केल का तो यूज़ करते हैं, बट वो स्केल कैसा होता है, ब्रोकन होता है, उसका एंड ब्रोकन होता है, और हम उसी की हेल्प से क्या करते रहते हैं, ड्रॉ कर, करने लग जाते हैं, एंगल्स वगैरह हम ड्रॉ कर देते हैं, और वो कैसे हो जाते हैं हमारे wrong. If the edge of the scale is broken or worn out, start the measurement from any other clear marking. कि अगर उसके एंड्स क्या हम ब्रेक ब्रोकन है, टूटे हुए हैं या फिर वोर्न है, तो हमें क्या करना पड़ेगा कि जो हमारा क्लियर पॉइंट है वहाँ से हम क्या कर सकते हैं, मार्क, मार्क कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं। सपोज हमारा जीरो वाला पॉइंट है वो ब्रोकन है, ठीक है, जीरो को हम नहीं ले सकते, तो थोड़ा सा उस स्केल को हम आगे की तरफ ले जाके और क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कौन सा पॉइंट आ सकता है, वन भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं हमें जीरो ही लेना, वन है टू है, लेकिन वहाँ से जो हमारी मार्किंग है वो क्लियर विजिबल होनी चाहिए, हमें ऐसा लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करोगे, हमने सपोज वन से स्टार्ट किया था तो आप क्या कर दो, later subtract the initial reading from the final reading. क्या मेजरमेंट के बाद आप क्या कर सकते हो, जो इनिशियल हमारी रीडिंग आई है, जो हमारी इनिशियल रीडिंग थी उसमें फाइनल में से आप क्या कर सकते हो, इनिशियल को माइनस कर सकते हो। देखो कैसे, for example if initial reading is three centimetre, suppose हमने कहाँ से स्टार्ट किया, थ्री सेंटीमीटर से स्टार्ट किया, वन के बजाय हमने कहाँ से स्टार्ट किया, वन के बजाय हमने कहाँ से स्टार्ट किया, थ्री सेंटीमीटर से स्टार्ट किया सपोज। तो उसके बाद देखो जो हमारी इनिशियल रीडिंग क्या है, थ्री, यानी जिससे हमने स्टार्ट किया, और फाइनल रीडिंग हमारी कितनी आई, नाइन, ठीक है। तो नाइन आई तो हम क्या कर सकते हैं, नाइन में से नाइन माइनस थ्री, तो हमारी कितनी आई, जो टोटल हमारी लेंथ हुई वो कितनी हुई, सिक्स सेंटीमीटर। अगर हम यही चीज़ हम कहाँ से लेके चलते, जीरो से लेके चलते, ठीक है। अगर हमारा स्केल बिल्कुल मतलब नीट एंड क्लीन था हमारा स्केल, मतलब वहाँ पे कोई मार्किंग्स वगैरह वैनिश नहीं हुई थी, तो हम कहाँ से स्टार्ट करते, जीरो से, और सपोज वो कहाँ तक क्लियर होता, सिक्स तक जाती हमारी लेंथ, फाइनल हमारी रीडिंग सिक्स तक आती। तो zero minus, sorry six minus zero क्या है, सिक्स माइनस जीरो, तो यहाँ पे भी कितना आ रहा था हमारा सिक्स, तो सिक्स और सिक्स यानी वैल्यू तो हमारी सेम ही है। आप किसी भी पॉइंट से स्टार्ट कर सकते हो, बट आपको वो जो इनिशियल रीडिंग है वो कैप्ट इन माइंड, माइंड में रखनी होती है वो रीडिंग, ठीक है। नेक्स्ट देखो fourth point, also ensure that your eyes are exactly above the point where the measurement is to be taken. कि जहाँ आपने मेजरमेंट करनी है वहीं पे आपकी क्या होनी चाहिए, आपको कैप्ट आईज क्या रखनी चाहिए, वहीं पे रखनी चाहिए। देखो जैसे फिगर में देखो, फिगर के अंदर देखो जैसे कि ये क्या है, स्केल है, ठीक है, स्केल है, मेजरिंग स्केल है। तो इसके ऊपर क्या हो रहा है कि एक साइड से जो हमारा एक फोर पॉइंट, देखो इसको अगर आप बिल्कुल ऊपर से देखोगे तो आपको क्या दिखाई देगी, एग्जैक्ट रीडिंग दिखाई देगी, ठीक है, जो है। लेकिन अगर आप कहीं से भी दे, देख रहे हो कि मतलब वहाँ से प्रॉपर हमारा हम नहीं देख पाते, ठीक है, वहाँ से हम देख रहे हैं, अगर दूसरी साइड से देख रहे हैं ना कि मतलब करेक्ट ऊपर से देख रहे हो उसको, ठीक है। देखो ये वाला जो बॉय है इसको फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर नज़र आ रहा है, वो इसको फोर पॉइंट नाइन सेंटीमीटर, because ये थोड़ा सा आगे से देख रहा है उसको, और ये कि इसको क्या नज़र आ रहा है फोर पॉइंट सेवन, because ये बैक साइड से देख रहा है इसको, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पे क्या है, वैल्यूज़ क्या होती रहती हैं चेंज। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें परफेक्ट मेजरमेंट के लिए हमेशा एक परफेक्ट ही एग्जैक्टली जो हमारी आईज़ हैं वो above the measurement, measurement point के ऊपर ही होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है measuring length using a divider. देखो आप तो हमने क्या किससे रीड की थी लेंथ, हमने किससे मेजर की थी, स्केल से या फिर रूलर से, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मेजरमेंट यूजिंग अ डिवाइडर, कि डिवाइडर देखा होगा ना, ये भी ज्योमेट्री बॉक्स में मिलता है हमारा, ठीक है, कि डिवाइडर की हेल्प से हम कैसे मेजर करें। A divider and a scale can be use to measure the distance between two points, कि दो दो पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हम किसका यूज़ कर सकते हैं, डिवाइडर और स्केल। ये है, ये नहीं है कि डिवाइडर हमारी लेंथ को मेजर अकेले कर देगा, उसके लिए भी हमें स्केल की तो रिक्वायरमेंट होगी, because आपने देखा होगा डिवाइडर के ऊपर तो हमारी कोई मार्किंग्स नहीं होती। A divider and a scale can be used to measure the distance between two points. Firstly, देखो, keep the divider in such a way that its tip is at the points say A and B. कि डिवाइडर को इस टाइप से रखो, देखो ऐसे आपने कीप करना है, आपके डिवाइडर को ऐसे रखना है कि आपके जो डिवाइडर है एक हमारा ए पॉइंट पे हो, एक टिप, और दूसरे टिप किस पे हो, बी पॉइंट पे, ओके।
Then without disturbing the divider place it on a scale, कि बिना डिस्टर्ब किए इसको, ये नहीं है कि आपने इसको और ज़्यादा स्ट्रेच कर दिया, ठीक है, या कंप्रेस कर दिया, वो ऐसा नहीं करना। आपको क्या करना, बिना, बिना उसके डिस्टर्बेंस के, without any disturbance place it on a scale, कि उसको कहाँ पे रखो, स्केल के ऊपर रखो। और कहाँ से वही, वही प्रोसीजर फॉलो करना कि
एक टिप किस पे रहेगी, जीरो पे, और सेकंड हमारी क्या रहेगी,
एक टिप, एक टिप हमारी किस पे रहेगी, जीरो पे, और सेकंड हमारी क्या रहेगी, कहीं पे भी रह सकती है, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, ठीक है, एक हमारी जीरो पे रहेगी, उसके बाद सेकंड हमारी फाइनल पोजीशन पे, ठीक है। Take the readings corresponding to the tips of the divider. फिर आपको क्या करना है, रीडिंग्स लेनी है टिप ऑफ डिवाइडर, डिवाइडर की कॉरस्पॉन्डिंग मतलब टिप्स के अकॉर्डिंग, जो कि ए टिप और बी टिप जो हमारा हमने इसके ऊपर डिवाइडर के ऊपर रखी है, तो उसी को क्या करना है आपको वहीं पे रखना है। फिर आपको क्या करना है, the difference between the readings gives the distance between two points. जो डिफरेंस है दोनों रीडिंग्स के बीच में वो क्या शो करेगा आपको, क्या करेगा, distance between two points. Suppose यहाँ पे कितनी है वन आपकी फाइनल, और इनिशियल कितनी है, स्टार्टिंग में कितनी है आपकी जीरो, और फाइनल कितनी है वन, ठीक है। तो वन माइनस जीरो यानी डिस्टेंस कितनी है दोनों पॉइंट्स के बीच में यहाँ पे one centimetre. Okay, next topic देखो, measuring the length of curved line, curved lines. कि अगर आपको क्या करना है, कर्व्ड जो हमारी लाइन होती है, ठीक है, उनकी अगर आपको डिस्टेंस मेजर करनी है, कर्व्ड कैसे कि वो स्ट्रेट नहीं है, वो कैसे है, बिल्कुल कर्व है, ठीक है। तो इसके लिए देखो, can you measure the length of a curved line using a scale. क्या आप एक स्केल की हेल्प से आप कर्व लाइन की जो हमारी लेंथ को मेजर कर सकते हो। It is not possible to directly measure the length of a curved line, कि कर्व लाइन की जो डायरेक्टली लेंथ को मेजर करना पॉसिबल नहीं है, बट आप उसको क्या कैसे कर सकते हो, थ्रेड और string can be use to measure the length of curved line. कि जो हमारी कर्व लाइन है उसके लिए आप किसका यूज़ कर सकते हो, किसी थ्रेड का या फिर स्ट्रिंग का यूज़ कर सकते हो। Take a thread and placed it, place it on the curved line, कि आप थ्रेड लो और उसको कहाँ रखो, कर्व लाइन के ऊपर रखो। Mark the points where the curve line begins and ends on the thread, कि जो जहाँ पे आपने स्टार्ट किया है वहाँ पे उसको थ्रेड को मार्क कर दो कि हाँ हमने यहाँ से स्टार्ट किया है, ठीक है। सपोज आपने स्टार्टिंग पॉइंट से ही स्टार्ट किया तो वहीं पे मार्क कर दो कि हमारी इनिशियल पोजीशन, ठीक है। उसके बाद आप उसको जहाँ जहाँ जैसे जैसे आपकी कर्व लाइन जा रही है ऐसे ऐसे आप उसको भी कर्व करते रहो, ठीक है। उसके बाद स्ट्रेच कर लो थ्रेड को। फिर देखो, फिर आपका जो लास्ट मार्किंग है उसको क्या कर दो, लास्ट को भी आप क्या कर सकते हो कि एक आपने स्टार्ट सपोज यहाँ से किया तो ये पार ये मार्क कर दो, और जहाँ जहाँ से वो कर्व लाइन हमारी फिनिश हो रही है, ठीक है, उसको भी आप थ्रेड के ऊपर मार्क कर लो। फिर क्या करो आप थ्रेड को जो हमने ए सपोज ये हमारी ए पोजीशन थी और ये कौन सी थी बी, ठीक है। तो एज it is हमारे थ्रेड को आप ए पोजीशन को कहाँ रखोगे, जीरो पे, ठीक है, जहाँ से वो स्टार्ट हो रहा है, और बी पोजीशन को जहाँ पे वो फिनिश हो रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ से फाइनल पोजीशन हमारी सिक्स पे, सॉरी फाइव पे, फाइव और इनिशियल हमारी स्टार्ट कहाँ हुई थी? जीरो पे। तो यहाँ पे जो लेंथ है कर्व्ड लाइन की वो कितनी है? फाइव सेंटीमीटर। तो ऐसे ही हम क्या कर सकते हैं, किसी भी क्या कर सकते हैं, किसी भी हम मतलब डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं, लेंथ को मेजर कर सकते हैं between two points. But the ruler and the divider is used for only short measure short length. Short length को मेजर करने के लिए ही हम इनको यूज़ कर सकते हैं, नॉट फॉर लॉन्ग लेंथ और लॉन्ग डिस्टेंस। ओके।